नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. मार्गशीर्ष महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को कालाष्टमी, जिसे हम कालभैरव जयंती कहते हैं, मनाया जाता है। इस तिथि को चूँकि भगवान शिव का ही एक रौद्र रूप है काल भैरव का, हालाँकि इस दिन काल भैरव की उपासना करने से आपको बहुत सारे आपके बेनिफिट होते हैं। जैसे कि देखिए, अगर काल भैरव की आप पूजा करते हैं तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए इन्हें विशेष वस्तु अर्पित की जाती है। और जो लोग गृहस्थ हैं वो तामसिक पूजा नहीं करेंगे, नहीं तो ये अच्छी नहीं मानी जाती, क्योंकि ये सावधानी बहुत रखनी ज़रूरी होती है। गृहस्थ लोगों को भगवान काल भैरव की तामसिक पूजा नहीं करनी चाहिए और बटुक भैरव की पूजा करें तो ज़्यादा अच्छा होता है। काल भैरव की पूजा कभी भी किसी को परेशान करने के लिए या नाश करने के लिए, शत्रु बाधा से मुक्ति पाने के लिए आप कर सकते हैं, लेकिन नाश के लिए, किसी का अनिष्ट के लिए ना करें। तो चलिए हम जानते हैं विस्तार से। देखिए, इस दिन शिव के पांचवें रुद्र अवतार माने जाते हैं काल भैरव, उनकी पूजा की जाती है। और अष्टमी तिथि इस बार सात दिसंबर की शाम छः बजकर सैंतालीस मिनट से शुरू होगा और आठ दिसंबर की शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। चूँकि काल भैरव की पूजा रात में की जाती है, इसीलिए सात दिसंबर की रात में इनकी पूजा की जाएगी। तो इस दिन चूँकि उनके पूजा करने के विशेष विधान हैं, तो आइए जानते हैं आप कैसे पूजा करें, कौन से विशेष उपाय करें। तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए इस दिन भगवान शिव की पूजा की जाती है। याद रखिए, भगवान शिव, और कभी भी शिव जी को अकेले पूजा मत कीजिएगा, शिव जी के साथ माँ पार्वती की भी पूजा करें। और इस दिन उनकी कृपा पाने के लिए कालभैरव जयंती के दिन शिव जी की जब आप पूजा कीजिएगा, चूँकि काल भैरव की उत्पत्ति भगवान शिव के अंश से हुई थी, इसीलिए इस दिन इक्कीस यानी 21 बिलपत्र पर चंदन से ओम नमः शिवाय, हर जैसे कि बेलपत्र होता है ना, उसमें तीन पत्ते होते हैं, तीनों पत्ते पर ओम नमः शिवाय लिखिए और फिर शिवलिंग पर अर्पित करें। इक्कीस बेलपत्र माना जाता है अगर विधि विधान से आप शिव जी की पूजा करते हैं, विशेष तरीके से उनको बिलपत्र, हर एक बिलपत्र पर आप लिख के पहले रख लें, फिर एक एक कर कर आप नमः शिवाय नमः शिवाय बोलते हुए आप शिवलिंग पर अर्पित करते जाएं, फिर जल अर्पित करें। याद रखिए, बेलपत्र अर्पित करने के बाद जल जरूर अर्पित करना चाहिए, तब जाकर आपकी पूजा पूर्ण हो जाती है। भगवान काल भैरव इससे प्रसन्न होंगे और आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएगी। देखिए, मीठी रोटी या शरबत अगर इस दिन आप काल भैरव को अर्पित करें, अगर आपके आसपास मंदिर है तो ऐसा माना जाता है अगर ये उपाय आप करें तो आपके जो शत्रु है, आपके जो कर्जे की समस्या है, आपके जो जीवन की परेशानी है, उससे आपको मुक्ति मिल जाती है।
और खासकर कोर्ट कचहरी मुकदमों में भी विजय मिल जाती है इस उपाय को करने से। याद रखिए, मीठी रोटी या शरबत। अब मान लेते हैं आपके आसपास मंदिर नहीं है, तब क्या करेंगे? आप शरबत शिवलिंग पर अर्पित करने के बाद जल अर्पित कर सकते हैं और मीठी रोटी आप कुत्ते को खिला दीजिएगा, क्योंकि इस दिन विशेष उपाय भी होते हैं तो उसके बारे में भी हम आपको बताएँगे। लेकिन एक बात याद रखिए, जब आप शिव जी पर बेलपत्र अर्पित कीजिएगा तो लगातार नमः शिवाय का जप कीजिएगा। जो पुरुष हैं वो शिव शिव जी की पूजा करने के बाद साष्टांग प्रणाम करेंगे। जो महिलाएँ हैं वो साष्टांग प्रणाम नहीं करेंगी। अगर इस दिन उड़द की दाल से बनी हुई कोई वस्तु या दूध से बनी हुई मिठाई आप अर्पित करें, एक सरसों का तेल का दिया जलाने के बाद, तो आपकी विशेष मनोकामना पूर्ण हो जाती है। वैसे तो इस दिन काल भैरव की जब आप पूजा करेंगे तो शरबत या सिरका, जिसे हम विनेगर कहते हैं, भी अर्पित किए जाते हैं काल भैरव को। आप उनके निमित्त किसी मिट्टी के पात्र में आप मंदिर के आसपास भी, शिवालय के आसपास भी ये उपाय कर सकते हैं। लेकिन तामसिक पूजा में चूँकि मांस मदिरा भी बहुत जगह अर्पित किया जाता है, तांत्रिक पूजा जिसको कहते हैं, पर गृहस्थ लोग ना करें। और प्रसाद अर्पित जब कर लीजिएगा भगवान को, तब मंत्र जपिए और प्रार्थना करें। मंत्र है ओम काल भैरवाय नमः, ओम काल भैरवाय नमः। शत्रुओं की जो बाधा है ना, वो दूर हो जाती है। जीवन में सुख, शांति और संपत्ति की प्राप्ति होती है। तो इस दिन विशेष तरीके से आप पूजा तो करेंगे, लेकिन विशेष उपाय भी किए जाते हैं विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए। देखिए, उनकी कृपा पाने के लिए काल भैरव की प्रतिमा या फिर जहाँ भी आप पूजा करेंगे, एक सरसों के तेल का तो दीपक जलाइएगा। आप चाहें तो इस उपाय को आप काल भैरव जयंती के दिन से शुरू करके 40 दिनों तक लगातार कर सकते हैं। कौन सा वाला? आपको जैसी इच्छा है, आप चाहें तो शरबत अर्पित करें या फिर आप सिरका अर्पित कर सकते हैं, लेकिन एक तेल का दिया लगातार आपको जलाना चाहिए। मुकदमों से छुटकारा जल्दी मिल जाता है। काल भैरव की पूजा के दिन आप चाहें तो शाम के समय शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं। और काल भैरव जयंती के दिन भगवान भैरव को प्रसन्न करने के लिए आप विशेष उपाय करें। एक तो इस दिन नौकरी या रोजगार में समस्या है तो आप अपने घर के छत पर, याद रखिए, आप अपने घर के छत पर मिट्टी का दिया में सरसों का तेल रखकर जलाइए।
माना जाता है कालभैरव जयंती के दिन ये विशेष प्रयोग करने से नौकरी रोजगार की समस्या दूर हो जाती है। ये जो दीपक है आपके पितृदोष, काल सर्प दोष को भी समाप्त करेगा, राहु केतु शनिदेव की परेशानी को भी शांत करेगा। अगर कार्य में आपको उन्नति नहीं मिल रही लाख प्रयास के बाद, तब आप पक्षियों को इस कालभैरव जयंती के दिन से लगातार कुछ दिनों तक, आपकी इच्छा जितने दिन है, आप पक्षियों को दाना डालें। इससे आपके कार्य में प्रगति मिलती है आपको। अगर प्रतियोगिता परीक्षा वगैरह में आपको सफलता नहीं मिल पा रही, रोजगार में उन्नति नहीं हो पा रही, नौकरी आपको लग रहा है चला जाएगा, तब ऐसे में कालभैरव जयंती के दिन आप एक छोटा सा प्रयोग करें। कुत्ते को कालभैरव जयंती के दिन दूध, याद रखिए दूध थोड़ा सा मिट्टी के पात्र में या किसी भी चीज़ में घर से बाहर में वहाँ पे दे दें, या घर में कुत्ता है तो उसी को खिला दें, पिला दें। ये आपके रोजी रोटी का जो सवाल होता है ना, उसमें ठहराव लाता है। आपके ज़िंदगी में ऐसा कभी मोड़ नहीं आएगा कि आप खाली हाथ हैं। इसलिए विशेष तौर पर इस दिन कुत्ते को आप गुड़ और रोटी भी खिला सकते हैं, इससे राहु केतु की कृपा भी आप पर बनी रहती है। और अगर आपका, आपको लगे कि आपका मेहनत का फल आपको नहीं मिल पा रहा, तब किसी ऐसे व्यक्ति को जो खुद के लिए कुछ नहीं कर पा रहे, मजबूर व्यक्ति को काला कंबल आज के दिन यानी कालभैरव जयंती के दिन दान करने से भी आपके जीवन के समस्त परेशानियां समाप्त हो जाती है। तो ये छोटे-छोटे उपाय हैं जो कालभैरव जयंती के दिन किए जाएं तो जीवन के समस्त परेशानियां समाप्त होती है। और इस दिन कुत्ते को अपने हाथों से मीठी रोटी यानी चीनी और आटा मिक्स करके या गुड़ और आटा मिक्स करके रोटी बना लें और इसको आप कुत्ते को खिलाइए। अगर आप चाहें तो दूध पिलाइए, आपके जीवन की समस्त परेशानी समाप्त हो जाएगी। फिलहाल हम आपसे विदा ले रहे हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।